Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, learning in PLC में आपको एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं Timer in PLC. PLC के अंदर Timer क्या होता है। बहुत ज़्यादा जनरल और बेसिक वीडियो होने वाली है फ्रेंड ये, जिसमें हम देखेंगे Timer होता क्या है और सबसे इंपॉर्टेंट हम जानेंगे why we use timer, timer का यूज क्या होता है। तो यार जनरल सी बात है, जो Timer होता है, Timer उसका हम यूज करते हैं टू सेट द टाइम। कोई टाइम सेट करने के लिए हम Timer का यूज करते हैं। चलिए मैं जनरल से एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं फ्रेंड। मान के चलिए अपना ये Timer है और मैंने इसको एक इनपुट दिया हुआ है, ये हमारा कोई इनपुट है और यहां हमें मिल रहा है आउटपुट। आउटपुट में मान के चलिए आपकी कोई मोटर है या आपका कोई भी लोड है, बल्ब मान लीजिए, मोटर मान लीजिए, कुछ भी मान सकते हैं आप। ये कोई आपका बल्ब है और इसको हमें क्या करना है, ऑन करना है कुछ टाइम के बाद। मान लीजिए 10 सेकंड के बाद हमें इसे ऑन करना है। मतलब मैंने इनपुट दिया, ये Timer मैंने कनेक्ट किया, उसके 10 सेकंड के बाद ये टाइम वो ये बल्ब आपका ऑन हो जाएगा। तो ये क्या हो गया फ्रेंड, आपका एक Timer का फंक्शन हो गया। किस तरह से, टी ऑन Timer, मतलब 10 सेकंड के बाद आपका आउटपुट ऑन हो जाएगा। चलिए एक कंडीशन और लेते हैं फ्रेंड। ये हमारा इनपुट है, कोई इनपुट के साथ मैंने Timer को कनेक्ट कर दिया और हमारा आउटपुट मिल रहा है फ्रेंड। और इस कंडीशन में क्या होगा, जो हमारा आउटपुट है, मान लीजिए बल्ब ही मान लेते हैं हम, ये पहले से ही ऑन है, लेकिन जैसे ही हम सिग्नल दे रहे हैं 10 सेकंड के बाद ये Timer आपका ये ऑफ हो जाएगा बल्ब, तो इसे हम बोलेंगे टी ऑफ Timer. तो बेसिक क्या डिफरेंस आप देख पा रहे हो इस कंडीशन और इस कंडीशन में। जो सेकंड वाली कंडीशन है इसमें पहले से ही आपका बल्ब ऑन है, लेकिन 10 सेकंड के बाद जैसे ही आप इनपुट सिग्नल दोगे उसके 10 सेकंड के बाद आपका बल्ब ऑन हो जाएगा। लेकिन ऊपर वाली कंडीशन में 10 सेकंड के बाद आपका Timer सॉरी बल्ब आपका ऑन होगा। तो ये दो तरह से हम Timer का यूज करते हैं, T on timer, T off, T off timer for setting the time. चलिए फ्रेंड और थोड़ा सा हम जानते हैं, अगर मैं PLC के अंदर बात करूं तो Timer है क्या PLC के अंदर। एक डेफिनेशन छोटा सा मैं लिख रहा हूं, a timer is a PLC instruction, I N S T R U C T I O N. तो है क्या Timer? कुछ नहीं है, बस एक इंस्ट्रक्शन होता है PLC का फ्रेंड। अब बेसिकली जैसे कि आपने देखा था, एक टी ऑन Timer है, टी ऑफ Timer है। ऐसे ही जो Timer को अगर हम PLC के अंदर डिवाइड करेंगे या फिर कैरेक्टराइज करेंगे तो कितने टाइप्स में होगा, टू टाइप्स में। वैसे होता थ्री टाइप्स में है, जो थर्ड टाइप है वो आगे आपको समझाऊंगा। अभी आपको सब समझना है T on timer, T off timer. PLC के अंदर जो टी ऑन Timer होता है उसे हम बोलते हैं friend on delay timer, on delay timer. जो टी ऑफ होता है उसे हम बोलते हैं off delay timer, है वही फंक्शन जो हमने देखा था कि मैं कोई इनपुट प्रेस करता हूं और मेरा आउटपुट 10 सेकंड के बाद ऑन होता है, तो वो आपका क्या हो गया, टी ऑन Timer. या फिर मेरा आउटपुट पहले से ही ऑन है और मैं कोई सिग्नल प्रोवाइड करता हूं PLC को और उसके अकॉर्डिंग मेरा आउटपुट ऑफ हो जाता है, तो हम बोलेंगे इसे टी ऑफ Timer. चलिए फ्रेंड, PLC के अंदर जाने से पहले हम एक एग्जांपल लेते हैं जो आपने अपने घरों में देखा होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑफ delay Timer की, टी ऑफ की। माइक्रोवेव ओवन सभी ने आपने देखा होगा फ्रेंड, या फिर इंडक्शन कुकर जो होते हैं आपके, ये दोनों आपने देखे होंगे घर के अंदर। तो इनके अंदर क्या होता है फ्रेंड, जैसे ही आप कुछ चीज़ अपना खाना वगैरह कोई भी आपको जो फ्राई करना है उसको आप ओवन के अंदर रखते हो, उसके अंदर आप Timer सेट करते हो। मान लीजिए आपने Timer सेट किया 10 मिनट का, तो क्या होगा फ्रेंड, जो आपका ओवन है वो 10 मिनट के बाद ऑफ हो जाएगा। तो ये किस चीज़ का एग्जाम्पल हो गया, oven T off delay timer. वहीं अगर एक मान के चलिए कोई आपकी मशीन है, अब मैं बात कर रहा हूं ऑन delay Timer की, मशीन है वो कंटिन्यूसली रन कर रही है, आपको उसको लुब्रिकेट करना है, तो लुब्रिकेशन आप कंटिन्यूसली ऑन तो रखोगे नहीं, तो आप क्या करोगे, ग्रीस पंप आपने लगा दिया है, वो मान लीजिए 10 मिनट के बाद ऑन होगा, तो अब उस कंडीशन में हम कौन सा Timer यूज करेंगे, टी ऑन Timer. मतलब हमारी कोई मशीन है और इसमें हमें ग्रीसिंग करनी है, तो 10 मिनट के बाद हमें ग्रीसिंग करनी है, हम क्या यूज करेंगे, टी ऑन Timer. तो ये डिफरेंस होता है फ्रेंड टी ऑन Timer का और टी ऑफ Timer का। अब आइए फ्रेंड हम बात करते हैं PLC के अंदर क्या क्या होता है Timer के अंदर, वो समझने वाले हैं फ्रेंड। इससे पहले बताना चाहूंगा, मैंने एक फ्रेंड वीडियो डाली थी सिंबल्स यूज्ड इन PLC, जिसमें मैंने सेपरेट बताया था Timer का सिंबल, तो वो वीडियो आप जरूर चेक कर लेना यार, डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐड कर दी है। थोड़ा सा मैं उसका आपको इंट्रो दे देता हूँ उस वीडियो के बारे में, सिंबल के बारे में। तो यार ये आपका Timer है, मान लीजिए आपका ये किस तरह से लिखा जाता है PLC के अंदर, वही उस तरह से लिखता हूँ। ये टी ऑन Timer है आपका कोई, मान लीजिए, तो यहाँ लिखा होगा आपका Timer ऑन डिले, ठीक है। उसके बाद आपका आता है नीचे लिखा होगा Timer. ये क्या सेट कर रहा है फ्रेंड, एड्रेसिंग। Timer की जो एड्रेसिंग होती है वो हम करते हैं टी फोर इस टू जीरो से। जैसे इनपुट की एड्रेसिंग होती है इनपुट 0 से 0 या फिर इनपुट 0 से 1, इस तरह से Timer की होती है टी फोर इस टू जीरो। अगर मान लीजिए आपके पास 3 टाइमर्स कनेक्ट हैं आपके किसी प्रोग्राम के अंदर, तो आप कैसे एड्रेसिंग करेंगे, टी फोर इस टू जीरो हो गया पहला, फिर टी फोर इस टू वन हो गया, टी फोर इस टू टू हो गया। इस तरह से आप इसकी एड्रेसिंग करेंगे। उसके बाद आता है नीचे बेस टाइम, तो इसे लिखते हैं अपन टाइम बेस। ये यूनिट है आपकी, किस यूनिट में आपका Timer वर्क कर रहा है। मान लीजिए हमारा सेकंड में काम कर रहा है, पॉइंट जीरो सेकेंड, मतलब जो आपकी काउंटिंग होगी वो सेकंड के अंदर होगी। अगर यहाँ पे मैं मिनट लिख देता तो 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट के फॉर्म में काउंट करता। उसके बाद हम नीचे लिखते हैं प्रीसेट P R E S E T, और नीचे एक्यूमुलेटर, ए सी सी से डिनोट करते हैं हम एक्यूमुलेटर को। प्रीसेट क्या होगा फ्रेंड, प्रीसेट के अंदर कोई वैल्यू होगी, मान लीजिए पंद्रह सेकेंड, पंद्रह सेकेंड के बाद Timer आपका रीसेट हो जाएगा। ये आपका एक्यूमुलेटर करंट वैल्यू को शो करता है। यहाँ एम्प्टी रहता है इनिशियली, जैसे कि आपको इनपुट प्रेस करोगे और दस सॉरी पंद्रह सेकेंड के बाद हमारा जो ये बल्ब है टी ऑन Timer में ऑन होना चाहिए। तो एक्यूमुलेटर में क्या होगा, काउंट होना चालू हो जाएगा वन टू थ्री। जैसे ही आपका पंद्रह सेकेंड यहाँ पे आ जाएगा उस कंडीशन में क्या होगा, आपका जो आउटपुट है, बल्ब है या फिर कोई मोटर है, वो ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से फंक्शन होता है फ्रेंड Timer का। बेसिकली ये सिंबल है, आप देख सकते हो इजीली। एक चीज मैं बताना चाहूंगा, जो कंडीशन होती है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, कंडीशन ऑफ Timer, ये समझना इंपॉर्टेंट है friend. C O N D I T I O N, condition of Timer. एक होता है आपका, हमने जानते हैं कि टी ऑन Timer होता है एक, Timer on, T I on. एक होता है आपका Timer ऑफ, जो ऑफ डिले वाला होता है, और ऑन वाला ऑन डिले। तो कंडीशन क्या कह रही है फ्रेंड, कंडीशन हम किससे समझेंगे, प्रीसेट और एक्यूमुलेटर से। अगर preset not equal to accumulator है, इसका मतलब आपका Timer ऑन है, और प्रीसेट इक्वल्स टू एक्यूमुलेटर है, आपका Timer ऑफ हो चुका है। कैसे अब हम समझते हैं, देखिए हमने प्रीसेट में डाला हुआ है पंद्रह सेकेंड, सिग्नल मैंने स्टार्ट किया, जैसे ये पंद्रह सेकेंड कंप्लीट हो जाएगा तो आपका Timer ऑफ हो जाएगा और जो भी आपका आउटपुट है वो हमें मिल जाएगा। इसका मतलब Timer कब ऑफ होगा, जब हमारा प्रीसेट एक्यूमुलेटर से बराबर हो जाएगा। कोई कंडीशन मान ली हमने इनपुट प्रेस किया और हमारा ये करंट वैल्यू चालू हो गई वन टू थ्री, तो वन से लेके फोर्टीन सेकेंड्स तक, क्योंकि सेकेंड हमने टाइम बेस लिया है, उस कंडीशन में आपका प्रीसेट एक्यूमुलेटर के इक्वल नहीं है, उस कंडीशन में आपका Timer ऑन रहेगा। इस तरह से Timer ये काम करता है फ्रेंड PLC के अंदर। तो होपफुली मुझे लगता है मैंने सारी कॉन्फ़िगरेशंस आपको बता दी हैं, Timer किस तरह से सिंबल रहता है, उसकी बेस टाइम क्या रहती है, प्रीसेट क्या होता है, एक्यूमुलेटर्स का क्या काम होता है। और अभी ये वीडियो कंप्लीट नहीं हुई है फ्रेंड, इसका मैं सेकंड पार्ट भी अपलोड करूंगा जिसमें हम देखेंगे Timer की कुछ बिट्स होती हैं, जैसे डी एन बिट होती है, डन बिट, टी टी बिट होती है, ई एन बिट होती है, ये इनेबल बिट होती है। ये तीन बिट्स का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है PLC के अंदर फॉर स्टडिंग द Timer. तो अगली वीडियो में हम देखेंगे what are the bits of Timer, ये किस तरह से काम करती हैं। और आज के लिए मैं इतना ही आपको स्टॉप करूंगा। एक बार आप इसे रिवाइज कर लीजिए पूरे कॉन्सेप्ट को Timer का, कि Timer होता क्या है, कैसे यूज़ करते हैं, किस तरह से कंडीशंस होती हैं। और कुछ भी डाउट रहता है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए, उस डाउट को हम पूरी करने की कोशिश करेंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए यार फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। और आप चाहते हैं Industrial Solution चाहे वो इंडस्ट्रीज़ का कोई प्रोग्राम हो या फिर कॉलेज लेवल प्रोग्राम्स हो या फिर आईटीआई लेवल या फिर आपके डिप्लोमा के अंदर जो प्रोग्राम्स होते हैं, ये सब चीज़ें अगर आप पता लगाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you.